दोस्तों, अगर आपने भी अभी तक नेशनल स्कॉलरशिप वाला फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं किया है तो जल्दी से आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए, क्योंकि इनकी अंतिम जो तिथि है 31 अक्टूबर 2020 रखी गई है। तो आप लोगों के पास मात्र चार दिन समय बचा है, जल्दी से आप इसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए। चाहे आप यहाँ पर नाइन्थ, टेंथ, ट्वेल्थ या फिर बीए, बीएससी, बीकॉम किसी से भी अगर आपने पढ़ाई कर रहे हैं तो आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है इस पर हमने एक प्रॉपर वीडियो बना दिया है। इसी वीडियो के नीचे आप यहां पर क्लिक कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वो वाली वीडियो का लिंक मिल जाएगा। वीडियो देख के खुद से आप अपने मोबाइल से जो है नेशनल स्कॉलरशिप वाला फॉर्म जो है आवेदन कर सकते हैं। रही बात कि आपने यहां पर ऑनलाइन आवेदन कर दिया है लेकिन आपने अभी तक अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट नहीं किया है, तो फाइनल सबमिट नहीं करने के बहुत सारे कारण आपके हो सकते हैं। या तो आपने अभी तक अपना बोनाफाइड सर्टिफिकेट में आपने यहाँ पर सिग्नेचर नहीं करवाया, यानी कि अपलोड नहीं किया है, तो आप क्या कीजिए, बोनाफाइड सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आप अपने कॉलेज में जाइए। कॉलेज जो है बंद नहीं है, ठीक है, पढ़ाई नहीं हो रहा है, लेकिन कॉलेज स्कूल कॉलेज जो है खुली हुई है। आप अपने प्रिंसिपल से जाकर के मिलिए, उनसे बोनाफाइड में आप अपना रोल नंबर डालिए, जो आपका प्रेजेंट क्लास कोर्स का रोल नंबर है वो डालेंगे, उनके बाद फोटो डालेंगे, सिग्नेचर मोहर डालने के बाद आप जो है इनको अपलोड कर देंगे और फाइनल सबमिट कर देंगे। रही बात कि आपका कोई और प्रॉब्लम है, जैसे कि आपके फॉर्म में किसी प्रकार की त्रुटि हो गई है या गलती है, या आपने बैंक अकाउंट नंबर गलत डाल दिया या नाम गलत हो गया। ज़्यादातर केसेस में क्या होता है, पोस्ट की जगह प्री और प्री की जगह पोस्ट सिलेक्ट कर लेते हैं, तो वो भी आप सुधार कर सकते हैं। चाहे आपने फाइनल सबमिट भी कर दिया है तो भी आप उनको जो है सुधार कर सकते हैं। अगर आपको प्री और पोस्ट समझना है तो उसके लिए आप यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो गाइडलाइन के तीसरे नंबर पर मैं आपको दिखा पा रहा हूं। यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए साफ साफ देखिए मेंशन करके बताया है, देख पा रहे हैं कि pre matric वही सिलेक्ट करेंगे जो कि यहाँ पर कक्षा एक से लेकर के दसवीं के छात्र हैं। तो देख पा रहे हैं यहाँ पर एक से लेकर दसवीं के छात्रों को प्री सिलेक्ट करना है और वही देखिए पोस्ट मैट्रिक वो लोग सिलेक्ट करेंगे जो यहाँ पर ग्यारहवीं बारहवीं या फिर टॉप क्लास जैसे कि बीए बीएससी बीकॉम आईटीआई या कोई टेक्निकल कोर्स कर रहे हैं, तो उनको जो है इस तरीके से आपको स्कीम को जो है सिलेक्ट करना होगा। तो अगर आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की त्रुटि या फिर गलती पाई गई है तो आप लोगों के पास चार दिन का समय है, जल्दी से आप उनको जो एडिट या फिर सुधार कर दीजिए, आप फिर से जो आवेदन दे सकते हैं। सुधार कैसे करना उस पर भी हमने एक अलग से वीडियो बना दिया है। देखिए मैं हमने सभी के लिए जो अलग अलग वीडियो बना जिससे आपका जो भी प्रॉब्लम है उनका आपको सॉल्यूशन मिल सके। तो फॉर्म सुधार वाला जो वीडियो का लिंक जो आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, यहां पर आप नीचे क्लिक कीजिए, आपको मिल जाएगा कि फॉर्म कैसे सुधार कर सकते हैं फाइनल सबमिट होने के बाद भी। तो वो वाली वीडियो देख लीजिए, आपका जो भी गलती आप उनको दोबारा से जो है सुधार कर सकते हैं। कुछ लोग बोल रहे थे कि जब भी हम यहाँ पर टेंथ के लिए अप्लाई करते हैं, पूरा फॉर्म फिलअप करने के बाद जैसे यहाँ पर हम फाइनल सबमिट करते हैं तो हमारा जो फॉर्म है वो एरर बताता है और वहां पर हमको ट्वेल्थ का रोल नंबर मांगता है। तो अगर आपके साथ भी अगर ऐसा हो रहा है तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, अपने स्कीम को देखिए कि आपने क्या सिलेक्ट करा है।
आपने पोस्ट मैट्रिक सिलेक्ट किया है कि pre matric सिलेक्ट किया है, तो सबसे पहले आप अपनी कैटेगरी को चेक कर लीजिए। तो देख पा रहे हैं इन्होंने यहाँ पर देखिए पोस्ट मैट्रिक को सिलेक्ट कर लिया है, जबकि ये मैट्रिक के छात्र इनका देखिए गलत हो चुका है। पोस्ट मैट्रिक उन लोगों के लिए जैसे ग्यारहवीं, बारहवीं या फिर बीए, बीएससी, बीकॉम, इस वजह से यहाँ पर आपको जो है ट्वेल्थ का रोल नंबर आपको मांगा जा रहा है। एक से लेकर के दसवीं के छात्र जब भी ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो आपको यहाँ पर pre matric सिलेक्ट करना है, तो आपको वहां पर जो है ट्वेल्थ का रोल नंबर नहीं मांगेगा और आपका जो है फाइनल सबमिट हो जाएगा। रही बात, आपने यहाँ पर बिल्कुल सब चीज सही डाला, आपका कैटेगरी बिल्कुल सही है, फिर भी जब भी आप यहाँ पर आते हैं तो आपका यहाँ पर फाइनल सबमिट करने पर एरर आता है और ट्वेल्थ का रोल नंबर मांगता है। तो आपको क्या करना, आपको अपना कैटेगरी चेक करना है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं फिलहाल अभी यहाँ पर एक ही यहाँ पर स्कीम शो हो रहा है। तो देख पा रहे हैं इन लोगों के लिए यहाँ पर जो है दो स्कीम शो होता था जब यहाँ पर एरर बताएगा आपको, ठीक है। तो वहां पर दो स्कीम शो होता था और आप जब भी सेंट्रल सेक्टर स्कीम वहां पर चूज करेंगे तो आपको वहां पर रोल नंबर मांगेगा ही मांगेगा। तो ठीक है, मैं आपको यहां पर दिखा पा रहा हूं। तो यहां पर आप जैसे ही शुरू में ही आएंगे तो यहां पर देखिए साफ साफ देखिए बताया गया है, जो भी सेंट्रल सेक्टर स्कीम से देखिए फॉर्म भरता है, जो भी माइनॉरिटी कैटेगरी के इस टाइप से यहाँ पर देख पा रहे हैं, उनको यहाँ पर देखिए ट्वेल्थ का रोल नंबर और रोल कोड फिल करेंगे तभी आपका यहाँ पर फॉर्म जो है फाइनल सबमिट होगा। तो ठीक है, तो अगर आपका लिस्ट में नाम आया है तो ही आप वहां पर जो है सेंट्रल सेक्टर स्कीम को चूज करेंगे, अन्यथा आपको यहां पर जो भी आपका यहां पर pre matric आता है या पोस्ट मैट्रिक स्कीम आता है, आपको उनको इस तरीके से चूज कर लेना है और बोनाफाइड सर्टिफिकेट को आपको यहां पर जो अपलोड कर देना है। यहां से आप सिंपली डाउनलोड कर लेंगे और कॉलेज में जाकर सिग्नेचर करा के आप यहां पर जब भी फाइनल सबमिट करेंगे तो आपका यहां पर सक्सेसफुली फाइनल सबमिट हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो ठीक है, फिलहाल हम अभी इस फाइनल सबमिट नहीं कर रहे हैं क्योंकि इस तरीके से हम आपको डेमो के तहत आपका यहां पर हम आपको बता पा रहे हैं। तो इस तरीके से आपका जो भी प्रॉब्लम है, एरर है, इस तरीके से आप उनको जो है सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको scholarship से रिलेटेड मन में कोई भी कंफ्यूजन है या फिर प्रॉब्लम है तो सिंपली आप हमारे चैनल पर जाएं, यूट्यूब पर जाएं और सिंपली सर्च करें हमारे चैनल का नाम India Study Learn. जैसे आप यहां पर सर्च करेंगे इस प्रकार खुल करके आ जाएगा और यहां पर आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, प्लेलिस्ट वाला। हमने यहां पर एक प्लेलिस्ट बना दिया है scholarship से रिलेटेड, जितना भी आपका प्रॉब्लम होगा आप यहां पर इस पर क्लिक करेंगे प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन पर। तो यहां पर आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद यहां पर देखिए आपको देखने को मिलता है नेशनल scholarship, जिस पर देख पा रहे हैं कि उनचास वीडियो यहां पर अपलोडेड है। आपको इस वाले ऑप्शन पर आपको यहां पर क्लिक कर देना है और यहां पर देखिए हमने बहुत सारे वीडियो को हमने यहां पर कवर किया। तो देख पा रहे हैं यहां पर अगर आपका scholarship कोई भी प्रॉब्लम है, एरर है, आपको यहां पर यानी कि पैसा कब मिलेगा, बोनाफाइड अपलोड कैसे करेंगे, क्या अपलोड करना जरूरी है, कोई भी मन में कंफ्यूजन है तो आप ये वाले वीडियो को देख सकते हैं। मेट्रिक इंटर पास scholarship online आवेदन कैसे करेंगे उस पर भी हमने यहाँ पर step by step वीडियो बना दिया, आप ये वाली वीडियो देख के खुद से भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। अगर आपके फॉर्म में किसी प्रकार की त्रुटि पाई गई या गलती है, आपने बैंक अकाउंट नंबर गलत कर दिया है, फाइनल सबमिट भी कर दिया है, तो भी आप उनको जो सुधार कर सकते हैं। देख पा रहे हैं वो वाली वीडियो अभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अगर आपका स्कीम शो नहीं हो रहा है, बोनाफाइड कहां से मिलेगा, स्कीम अवेलेबल नहीं हो रहा, वो वाली आप यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है वीडियो। बहुत से यहाँ पर हमने वीडियो को कवर किया, तो आप इस तरीके से कैटेगरी वाइज भी वीडियो देख करके जो भी आपका प्रॉब्लम है इस तरीके से आप उनको जो है सॉल्व कर सकते हैं। इस तरीके से आप लोगों तक छोटा सा अपडेट देना था। ये अपडेट आप लोगों को कैसा लगा नीचे comment में जरूर बताइएगा। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।